Class 9th के एक्सरसाइज 4.4 का क्वेश्चन नंबर 2, जिसमें हमें दिया है give the geometric representation of two x plus nine equals to zero as an equation in one variable and two variable. ठीक है, हमें जो ये इक्वेशन है टू एक्स प्लस नाइन, इसकी ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन देनी है जब एक वेरिएबल में हो, यानी कि यहाँ पर वेरिएबल सिर्फ एक्स हो, और जब दो वेरिएबल हो, यानी कि एक्स के अलावा भी इसका कोई वेरिएबल हो, तो इसकी ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन क्या होगी। ठीक है, सो सबसे पहले क्या करेंगे, जो वन वेरिएबल के लिए करते हैं, ठीक है, फर्स्ट वाला सोल्व करते हैं। इसमें सबसे पहले क्या करना होगा, जो भी हमारा वेरिएबल है यानी कि एक्स है, इसकी वैल्यू निकालेंगे। ठीक है, सो इक्वेशन है हमारी two x plus nine equals to zero, equation है ये हमारी। एक्स की वैल्यू निकालेंगे, एक्स की वैल्यू निकालने का मतलब क्या होगा, नाइन और टू, एक्स के अलावा जो भी कुछ है उसको दूसरी तरफ भेज देंगे, तो ये आएगा x equals to plus nine है, दूसरी साइड भेजेंगे, इसको दूसरी साइड भेजेंगे तो हो जाएगा माइनस नाइन, और टू जो है एक्स के साथ मल्टीप्लाई है, दूसरी साइड भेजेंगे तो डिवाइड में। ठीक है, अब इसे कैंसिल आउट करेंगे, minus nine by two cancel out करेंगे, टू सबसे पहले तो minus sign as it is रहेगा, ठीक है, और टू से कैंसिल आउट करेंगे, टू के टेबल में नाइन तो नहीं आता, एट आता है, ठीक है, टू फोर ज़ा एट और बचा वन, वन के पीछे जीरो लगाएंगे, यहाँ पर लगा लेते हैं उसके बदले यहाँ पर पॉइंट, और ये आ जाएगा टू फाइव ज़ा टेन, ठीक है, माइनस फोर पॉइंट फाइव। X की वैल्यू जो आई है वो आ गई माइनस फोर पॉइंट फाइव। अब जो भी एक्स की वैल्यू आई है उसे सिंगल वेरिएबल में, वन वेरिएबल में एक नंबर लाइन पर शो किया जाता है। ठीक है, जैसा कि हमने फर्स्ट क्वेश्चन में किया था इसी एक्सरसाइज के। सो एक पॉइंट ले लेंगे जीरो, ठीक है, उसके इधर प्लस वन, इधर माइनस वन, इधर माइनस टू, ठीक है, माइनस थ्री, माइनस फोर और minus five. Four point five, minus four point five है तो ये कहाँ आएगा, यहाँ हो गया माइनस फोर और यहाँ है माइनस फाइव, माइनस फोर और माइनस फाइव के बीच में आएगा ये। ठीक है, जो भी हमने ये गैप लेना है आपने ये स्केल की हेल्प से ले लेना है वन वन सेंटीमीटर में। ठीक है, सो माइनस फोर और माइनस फाइव के बीच में आ जाएगा हमारा ये पॉइंट, ये वाला। ठीक है, थोड़ा बड़ा सा बना दिया है, इतना बड़ा होगा नहीं ये पॉइंट। ठीक है, आपको एक डॉट लगाना है। ठीक है, सो ये हो गया हमारा माइनस फोर पॉइंट फाइव। ठीक है, ये तो हो गई सिंगल वेरिएबल के लिए, यानी कि वन वेरिएबल के लिए। अगर बात करें टू वेरिएबल में, टू वेरिएबल को किस तरह से शो करेंगे, सो ये इसमें टू वेरिएबल में हमारा एक तो एक्स वेरिएबल है, एक मान लेंगे कि कोई वाई वेरिएबल है। ठीक है, यहां से सेकंड के लिए सोल्व कर रहे हैं।
X की वैल्यू तो हमारी आ गई थी माइनस फोर पॉइंट फाइव, ठीक है, x की वैल्यू माइनस फोर पॉइंट फाइव हमने निकाली है ऊपर ही। और y, y की वैल्यू क्या होगी, y की वैल्यू सेकंड वेरिएबल तो हमें दिया नहीं गया है, तो y की वैल्यू अगर नहीं दी गई है तो ले लेंगे जीरो, कोई वैल्यू नहीं दे रखी हो किसी इक्वेशन में तो हो जाएगी जीरो। अब इसे शो करेंगे ग्राफ पर, ठीक है, इसमें एक एक्स एक्सिस होगी और एक वाई एक्सिस होगी। सो इसे शो करते हैं ग्राफ पे। एक्स की वैल्यू माइनस फोर पॉइंट फाइव, ठीक है, सो ये एक्स एक्सिस है, इस पर minus four point five, four यहाँ पर, फाइव यहाँ पर, यानी कि ये होगा यहाँ पर माइनस फोर पॉइंट फाइव और वाई जीरो, वाई जीरो कहाँ पर होता है, एक्स एक्सिस पर, तो ये पॉइंट हो जाएगा हमारा ये वाला। इसका कोऑर्डिनेट लिख देंगे, एक्स की वैल्यू माइनस फोर पॉइंट फाइव पहले और जीरो बाद में, ठीक है। अब एक लाइन भी ड्रॉ करेंगे हम इससे, ठीक है, एक लाइन जो होगी वो क्या होगी, इस तरह से लाइन आएगी इस पॉइंट की, जो कि पैरेलल होगी, ठीक है, पैरेलल होगी वाई एक्सिस के, ठीक है, ये लाइन वाई एक्सिस के पैरेलल होगी। अगर हम चाहें तो इक्वेशन भी लिख सकते हैं, यहाँ पर इक्वेशन है हमारी two x plus nine equals to में जीरो, ठीक है, ये हो गई वन वेरिएबल में ये वाली रिप्रेजेंटेशन और टू वेरिएबल में ये वाली रिप्रेजेंटेशन, ठीक है।